लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही ज्यादा अच्छे होइएगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूं moto four five G smartphone के बारे में, जो कि लगभग तीन से चार महीना हो चुके हैं मार्केट में आए हुए इस फोन को लेकर के। लेकिन बहुत सारे अभी भी कमेंट कर रहे हैं कि क्या भैया मुझे 2024 के अंदर में ये फोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, क्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इस फोन के अंदर में। तो सारे चीज को आज इसी वीडियोस के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं और वीडियोस को बिना देरी के हुए शुरू करते हैं। अगर मैं सबसे पहले अगर इसकी बैक पैनल से स्टार्ट करता हूं तो इसका जो डिजाइन है काफी बढ़िया दिया गया है। हालांकि ये देखने में तो आपको लग रही होगी कि मेटल या फिर आपको ग्लासेस पैनल लग रही होगी, बट ये ग्लासेस पैनल है नहीं, ये आपको पॉलीकार्बोनेट मिलती है, बट देखने में स्टिल काफी बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगती है। बट ये प्लास्टिक का फ्रेम वगैरह दिया गया है, कैमरा मॉड्यूल भी आपको सेम ही मिल जाता है, वही दो चीज, बट वो काफी बढ़िया है जिसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। अगर मैं डिस्प्ले की बात कर लेता हूं तो डिस्प्ले भी इसके अंदर में आपको मिलती है 6.55 इंच का फुल एचडी प्लस डिस्प्ले मिलती है। जी हाँ, पंच होल डिस्प्ले है और ये जो है बहुत ही कमाल का डिस्प्ले है, फुल एचडी डिस्प्ले मिलती है। तो इस फोन से कोई शिकायत ही नहीं रहती है डिस्प्ले के बारे में, बट आईपीएस एलसीडी है तो ये चीज़ देख लीजिएगा। बाकी अगर डिस्प्ले का क्वालिटी वगैरह है देखिएगा तो आपको इसमें हाई क्वालिटी डिस्प्ले लगती है। इंडोर आउटडोर में आपको कोई प्रॉब्लम नजर नहीं होने वाली है। बेजल्स वगैरह अगर देखा जाए तो 90% से ऊपर का रेशियो देखने को मिलती है। तो डिस्प्ले के लिए एक लाइक तो बनती है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की अगर बैटरी कैपेसिटी की, तो बैटरी कैपेसिटी इसमें बहुत ही बढ़िया दिया गया है, बहुत ही पावरफुल बैटरी दिया गया है, क्योंकि इस फोन के अंदर में आपको 6000 एमएएच का बैटरी मिलता है और 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। मतलब इस प्राइस के अंदर में 14000 का फोन और अगर आप देखोगे तो इतना ज्यादा बैटरी आपको कम से कम, ऐसे कंपनी तो दावा करती है तीन दिन चलेगी, बट तीन दिन नहीं, बट स्टिल दो दिन तो आराम से ये फोन निकालने वाली है आपको। अगर नॉर्मल यूजर्स हैं या फिर हैवी यूज भी करते हैं तो लगभग डेढ़ दिन से ऊपर तो चलने ही वाली है। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की अगर प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर भी इसके अंदर में बहुत ही कमाल का दिया गया है, क्योंकि इसमें जो दिया गया है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 7020 का प्रोसेसर मिलता है, जो कि सिक्स एन एम पे बेस्ड है, तो बैटरी भी ज्यादा चलने वाली है और इसको इसी प्रोसेसर से पावर मिलती है। अगर इसका अंततः बेंचमार्क स्कोर अगर आप देखोगे तो साढ़े चार लाख से ऊपर जाती है। भाई साहब बहुत ही कमाल का इसका प्रोसेसर दिया गया है, वो भी चौदह हजार, मतलब एक budget phone है फाइव जी फोन में, तो और क्या चाहिए। अगर कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं तो कनेक्टिविटी में आपको थर्टीन बैंड फाइव जी मिल जाते हैं, वाईफाई आपको फाइव मिल जाते हैं और ब्लूटूथ 5.3 मिल जाते हैं, एनएफसी का सपोर्ट नहीं आता है, फोर बाई फोर का मीमो मिल जाता है, आप वोल्टी कॉलिंग फाइव जी के अंदर में कर सकते हैं। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है, तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की अगर मल्टीमीडिया को लेकर के, तो मल्टीमीडिया को लेकर के इसमें जो आपको मिलते हैं वो सबसे पहले तो इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन आपको देखने को मिलती है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है कि इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया शार्प निकाल करके देती है। नेटफ्लिक्स वगैरह में भी आप फुल एचडी में स्ट्रीमिंग कर सकते हो, वाइड वाई एल वन का सपोर्ट भी दिया गया है और क्या चाहिए। और इसमें एक और चीज़ दिया गया है मल्टीमीडिया से बढ़कर के ऊपर पिक्चर क्वालिटी से कि इसमें आपको एटमॉस डॉल्बी साउंड मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कि इसमें एटमॉस डॉल्बी साउंड को ये सपोर्ट करता है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की अगर कैमरा की, तो कैमरा भी भैया इसमें बहुत ही बवाल दिया गया है। मेन कैमरा आपको 50 मेगापिक्सल्स विथ OIS और दूसरा जो है अल्ट्रा वाइड एंगल वो मिलती है आपको 8 मेगापिक्सल्स की। मतलब OIS camera मुझे लगता है कि सबसे चीपेस्ट रेट में आपको OIS मतलब सबसे मुझे सस्ता जो लगती है वो इसी फ़ोन का लगती है। इतना कम प्राइस में आपको 50 मेगापिक्सल्स का विथ OIS के साथ आ रही है और साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल का भी सपोर्ट दिया जा रहा है, वो भी 8 मेगापिक्सल्स का, जो कि बहुत महंगे महंगे फोन अल्ट्रा वाइड एंगल को साइड कर रहे हैं, तो इसके लिए मोटो वाले एक लाइक तो बनती है। अब बात कर लेते हैं अगर फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा में भी आपको 8 मेगापिक्सल नहीं, 13 नहीं बल्कि 16 मेगापिक्सल्स आपको देखने को मिल जाती है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो पिक्चर क्वालिटी वगैरह भी बहुत ही हाई क्वालिटी की आती है, देखने में आपको लगेगा कि इन्हें ये रियलिटी में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। बुक इफेक्ट वगैरह जो है वो काफ़ी अच्छे से इन्हेंस करके निकालती है। और अगर मैं बात कर लेता हूँ सेल्फी की, तो सेल्फी में भी बहुत ही अच्छे कलर्स वगैरह निकालते हैं, पंची कलर वगैरह निकाल करके देते हैं, तो इसके लिए एक लाइक बनती है कि इसका पिक्चर वगैरह जो है वो काफी अच्छे निकाल करके देती है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की अगर वीडियोग्राफी की, तो वीडियोग्राफी आप 4K और बैक से दोनों से आप 4K में तो नहीं बट फुल एच डी 30 FPS में आप वीडियोज को शूट कर पाओगे। साथ ही साथ स्टेबल वगैरह भी बहुत ही कमाल का दिया गया है, तो इसके लिए एक लाइक बनती है। और अगर बात कर लेते हैं इसकी निगेटिविटी पॉइंट की, तो एक है इसमें कि ये थोड़ा सा हीटिंग होती है, क्योंकि बैटरी ज़्यादा लग इसमें दिया गया है, तो थोड़ा बहुत अगर ज़्यादा हैवी यूज़ करते हो, गेमिंग वगैरह खेलते हो, तो आपको थोड़ा सा इसमें जो है वो आपको हीटिंग का इशू का सामना करना पड़ सकता है। 45 डिग्री सेल्सियस, 46 डिग्री सेल्सियस तक चली जाती है, तो ये चीज़ आपको देखनी होगी। बट साथ में जो मिलते हैं आपको वो 3.5 पॉइंट एम का जैक भी मिलता है, तो इसके लिए एक लाइक बनती है, क्योंकि आजकल 3.5 एम का जैक सारे जो है फोन्स वो निकाल करके रख दिए हैं। तो बाकी यही थी वीडियोज, और उम्मीद करता हूं कि अब आप लोग को समझ में आ गई होगी कि ये फोन लेना चाहिए या फिर नहीं। अगर आपको, और हाँ एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, इस फोन के अंदर में आपको बारह जीबी रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का स्टोरेज भी मिल जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। मतलब इतना कम प्राइस में इतना ज़्यादा स्टोरेज मिल रही है, मतलब अनबिलीवेबल है, मतलब बिलीवेबल है ये, मतलब कहा जाए तो ये इस, इस प्राइस के अंदर में कोई भी नहीं देता है इतना मतलब सस्ता, तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आप थोड़ा सा हीटिंग इशू को झेल लेते हैं तो ये फ़ोन डेफिनेटली आपके लिए बेस्ट होने वाली है, तो आप ले सकते हैं। मैं तो यही सीधा सीधा अगर मैं कहूँ तो। तो बस यही थी आज की वीडियोज, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को समझ में आ गई होगी कि लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो बस यही थी, मिलते हैं अगली वीडियोज में, तब तक के लिए घर में रहिए, take care and good bye.